पिज़्ज़ा हो या डोसा सभी को बहुत पसंद आता है। हाय गाइस, मैं Tara Kushwaha tasty home cook में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं pizza dosa, जो कि बहुत ही ज़्यादा चीज़ी रहेगा। तो चलिए इस टेस्टी सी रेसिपी को शुरू करते हैं। एकदम नया तरीका बताऊंगी, तो आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। उसके बाद अपने घर पर आराम से आप इसे बना सकेंगे। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए डोसा बैटर। तो मैंने आप लोगों को कई तरीके से डोसा बैटर बनाना बताया हुआ है। मैं आपको जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी और आई बटन पे भी लिंक शेयर कर दूंगी। उसके बाद हमें चाहिए कुछ कच्ची सब्जियां, जैसे कि शिमला मिर्च हो गई, पत्ता गोभी यहाँ पर मैंने चॉप किया है बारीक बारीक, साथ में टमाटर है और प्याज। सभी चीज़ों को बारीक चॉप कर लीजिए। उसके बाद जो है हमें चाहिए पिज़्ज़ा सॉस। तो अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो टमाटो केचप ले लीजिए और इसमें हम लोग डालेंगे कूटी हुई लाल मिर्ची। अच्छी तरह से दोनों चीज़ों को मिक्स कर दीजिए और आपका यहाँ पर ये पिज़्ज़ा सॉस बन करके तैयार हो चुका है। सारी तैयारी हो गई है, चलिए आप शुरू करेंगे बनाना। तो एक तावा लोहे का गर्म होने के लिए मैंने यहाँ पर रखा हुआ है। अच्छी तरह से गर्म हो गया है, धुआं निकल रहा है। अगर आपके पास ऐसा तवा नहीं है तो आप नॉन स्टिक तवा ले सकते हैं जिसमें आप डोसा बनाते हैं। जैसे कि ये देखिए, कुछ इस तरीके से आपके घर में तवा अवेलेबल है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अगर नहीं है तो रोटी वाला जो आयरन का तवा है ना, आप उसमें भी बना सकते हैं। तवा गर्म हो गया है, सबसे पहले हम यहाँ पर डोसा बनाएंगे। तो आराम से दो चम्मच बैटर डालेंगे, क्योंकि यहाँ पर मुझे मीडियम साइज़ का pizza dosa बनाना है। अगर बड़ा बनाना है तो पूरे तवे का बना लेंगे तो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। जैसे ही जो है डोसा आपको बन जाए, ऊपर से ड्राई हो जाए, तो इसके ऊपर हम लगाएंगे बटर। पूरे में बटर को फैला दीजिए और उसके बाद बीच में मैंने रख दिया है पिघलने के लिए। जब बटर हल्का सा पिघलने लगे तो सारी कच्ची सब्जियां जो हमने चॉप करके रखा था उसे डाल देंगे। उसके बाद हमें इसे कलछी से हल्के हाथों से प्रेस करते हुए पूरे में फैला देना है ताकि ये भाप में पक जाए। फिर इसमें हम लोग डाल देंगे नमक। नमक डाल देने से कच्ची सब्जियां जो है ना जल्दी से पक करके रेडी हो जाती हैं। साथ में यहाँ पर हम डालेंगे पिज़्ज़ा सॉस जो हमने बना करके रखा हुआ था। तो लगभग यहाँ पर मैंने दो चम्मच यूज़ किया हुआ है, भर करके कम ज़्यादा किया जा सकता है। अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। इस प्रोसेस को करने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दो मिनट में ये रेडी हो जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पर घर पे रखी हुई चीज़ों से ही बनाना बता रही हूँ ताकि आप सभी लोग आराम से बना पाएँ, कोई भी दिक्कत आपको ना हो। तो कुछ सेकंड तक यहाँ पर सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए मैंने पकाया हुआ है। उसके बाद जो है एक आलू मैशर लीजिए, उससे मैश करके पूरे में फैला देंगे।
जैसे मैं फैला रही हूँ, ऐसे ही आपको भी फैला करके तैयार कर लेना है। फिर हम इसके ऊपर छिड़काव करेंगे पिज़्ज़ा मसाले का। मार्केट में कई तरह के पिज़्ज़ा मसाला अवेलेबल हैं, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पर हम छिड़काव करेंगे। साथ में हम इसमें डालेंगे ऑरिगिनो, जिससे कि बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला है। तो बढ़िया से छिड़काव कर दीजिए। फिर हमें ऐड करना है चीज़। तो चीज़ आप यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना जो है pizza डोसा को चीज़ी बनाना चाह रहे हैं आप उस हिसाब से। मैंने यहाँ पर दो क्यूब यूज़ किया हुआ है चीज़ का। मैंने यहाँ पर अमूल चीज़ यूज़ किया है, आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही चीज़ आपकी अच्छी तरह से पिघल जाए, थोड़ा सा यहाँ पर ऑरिगिनो और छिड़काव करेंगे ऊपर से। उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए और pizza डोसा को हमें कट करना है। तो आप चाहें तो चार भाग में डिवाइड कर सकते हैं या फिर आठ भाग में। मैं यहाँ पर इसे चार भाग में डिवाइड कर लेती हूँ। तो ये हमारा बहुत ही कम टाइम में pizza डोसा बन करके तैयार हो चुका है। इसे हमें गर्मा गर्म सर्व करना है। उम्मीद है आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद ज़रूर आई होगी। आप अपने घर पर बना करके ट्राई करिएगा और अगर video अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करेंगे। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.